Hi everyone, welcome to Achievers Academy हमने बिछले वीडियो में बच्चों देखा था कि जो characteristics हैं particles की matter कि वो क्या है अब इस वीडियो में हम किसकी बात करने वाले हैं? हम बात करेंगे जो states है matter की जो हम जानते हैं कि there are three states of matter solid, liquid and gases तो आज हम बात करेंगे इन तीन states की solid, liquids and gases की so let's start in this picture आप देख सकते हो जो solid है, यह solid के particles आपको जो molecules हम दिख रहे हैं ठीक है, यह हमें पता है कि जितने भी आपके matter है हर matter weather living, non living, जो भी चीज़े हैं कही ना कहीं वो molecules और atoms ही मिलका बने होते हैं, right you know जैसे हम यह अपनी बात करते हैं, तो हमारे अंदर cells होते हैं तो उसी तरह से जो यह molecules हैं, जो atoms हैं वो किस तरह से orange होते हैं, देखो solids में you can see, यह atoms कैसे हैं, बहुत ही पास-पास हैं कोई space ने दिख रहा है, यह आप देख रहा है, यहाँ पर बिल्कुल there is no space liquid में हम यह देखें, तो yes यहाँ पर कुछ-कुछ space दिख रहा है और gas में काफी space है between the particles तो जो atoms हैं, जो solid, liquid और gases के यह आप कह सकते हैं, जो molecules हैं इन में क्या है, बहुत ज़्यादा difference होता है, arrangement का difference है solids में बहुत ही पास होंगे molecules, liquid में distance होगा और जो gases हैं, उसमें काफी दूर होते हैं तो now we'll do a comparative study of these all three states हम तीनों की एक comparative study देखते हैं पहले हम बात करते हैं, solid state की, ठीक है दूसरी हम, liquid state and gases देखो यह बहुत ही main है, question के form में भी आता है कि compare the three states of matter तो हमें एक compare करना होता है, कि क्या हम देख रहे हैं ठीक है, क्या similarities और dissimilarities हैं तो यदि हम बात करते है definite shape की, shape की बात करते हैं तो solids have definite shape, ठीक हम देख रहे हैं, solids have definite shape अब देखो क्यों solid की definite shape है, यह देख रहे हैं कि जो solid है, कितना पास पास इसके molecules हैं तो जब इसके molecules इतने पास हैं, तो यह क्या होगा, movement ही नहीं होगा इन में रश्य है इतना ज़्यादा, तो solid को कुछ इसी तरह compare कर सकते हो, कि yes, आप उसमें कोई change नहीं हो सकता, solid की जो state है, ठीक, अब हम लिक्विट में देखें, तो liquid have no definite shape, liquids में definite shape नहीं है, liquids की definite shape क्यों नहीं है, क्योंकि liquids में क्या है, space है between the particles, अब जब space है, तो ठीक है, यदि हम इसको, liquid को, suppose, किसी और उसमें करेंगे, transfer, तो क्या होगा, थोड़ा बहुत movement होगा इन particle का, इनको पास जगे है यह movement के लिए, you can see this, तो उतने movement से क्या होगा, यह shape change कर लेते हैं, तो they don't have a definite shape, in the same way, gases also have not any definite shape, जोसे liquid है, आपने क्या क्या, आपने एक bottle में water रखा है, अब आपने उसी water को आपने glass में डाल दिया, अभी तक water की जो shape थी, वो bottle की थी, अब जो water की shape है, वो किस की होगे, in the same way, जो gases होते हैं, आपने एक cylinder में डाला, तो gas ने उसी cylinder की shape ले ली, आपने उसको दूसरे किसी, उस में डाला container में, तो gas उसकी shape लेगा, लेकिन क्या आप solid को ऐसा कर सकते हो, नहीं, आपकी table है, क्या आप table की shape change कर सकते हो, can you imagine, even table तो बड़ी चीज है, आपके हाथ में erasor होगा, क्या आप erasor की shape change कर सकते हो, आपने pencil और pen की shape change कर सकते हो, नहीं, because these all are solids, तो solids have a definite shape, whereas liquids and gases don't have the definite shape, they can change the shape, और they take the shape of the container, उस container की shape ले ले लेते हैं, जिसमें इसको हम pour करते हैं, जिसमें हम डालते हैं, second point है आपका volume related, ठीक है, second point is volume, अब यदि हम volume की बात करते हैं, देखो volume क्या होता है, volume होता है कि कितना space occupy कर रहा है, अब यदि आपने अपने एक pencil ले, उसको रखा है, तो वो उतना space occupy करेगी जितनी उसकी, उसका volume है, उससे कम नहीं करेगी, आप उसको कोई fold नहीं कर सकते, आप उसको कम space नहीं occupy कर सकते, in the same way, आप कोई भी solid लेलो, आप board लेलो, duster लेलो, यह कोई भी any solid, किसी की भी shape change नहीं हो सकते, अब यदि आप volume change नहीं होगा, in the same way, यदि हम liquid की बात करें, तो liquid में भी एक खासियत होती है, shape तो change होगी, लेकिन volume change नहीं होगा, क्यों नहीं होगा change volume, अब यदि आपने, suppose 200 milliliter आपके पास milk है, और वो एक आपने glass में रखा, या फिर आपने उसको एक cup में रखा, या फिर आपने उसको एक bottle में रखा, ठीक है, glass हो सकते है, आपका full हो जाए, cup हो सकते है, आपका full हो जाए, लेकिन bottle में बड़ी bottle है, तो obviously उसनी जगे बची रहेगी, क्योंकि 200 milliliter milk उतनी ही space केरेगा, जितना इसका volume होगा, तो ये आपका जो liquid है, उसका volume जो हो fix होता है, they have the fixed volume, right, अब हम gas की बात यदि करेंगे, gas is different in this, gas में volume भी change हो जाता है, there is no definite volume in case of the gases, gases का volume definite नहीं होता है, अब कैसे नहीं होता है, देखो, gases में क्या है, ये आप देख रहेए, इसके जो particles है, gases के जो molecules है, वो इतना दूर दूर है, इतना फार है, कि आपने कि उसको compress कर दिया, आपने किसी छोटे container में कर दिया, जिसका size कम है, तो ये compress होके उसमें आ जाएंगे, volume change हो जाए, यहाँ पर volume fix नहीं है, तो हमने क्या देखा, solids have fixed volume, liquids also have fixed volume, but gases, they do not have fixed volume, फिर हम बात करते हैं, density की, density क्या होता है, mass per volume होता है, ठीक है, अब यदि हम solids की बात करते हैं, तो solids की density बहुत high होती है, क्यों high होती है, क्योंकि यह heavy होते हैं, solids heavy होते हैं, इनकी density high होती है, अब हम liquid की बात करें, तो liquid की density mild to high होते हैं, मतलब ये solid से कम होगी लेकिन gases से इनकी density जाद होगी जब हम compare करेंगे density को तो solids की density सबसे जादा होगी क्योंकि solids का mass भी जादा होगा और volume उस mass के हिसाफ से हमेशा कम होगा देखो यदि मैं बात करूँ आप से आपने 1 kg का एक weight है अब उस 1 kg weight को आपने volume उसका निकाला और आपने उसको जब density निकाली mass for volume से तो क्या होगा denominator आपका कम है तो हमेशा क्या होगा density high रही की solid में ध्यान रखना लेकिन जब हम बात करेंगे liquid की या फिर gas की तो density यहाँ पर solid से जादा होगी लिक्विट में density solid से जादा होगी पर gases से कम होगी gases में क्या होगा gases में तो gases बहुत expand करते हैं तो उनका volume बहुत जादा होता है तो यदि mass जादे तो volume भी उसी ratio में उनका बहुत जादा हो सकता है तो यहाँ पर क्या होगा इनकी जो density density agasus की बहुत कम होती है तो यहाँ दाद लो डेंस्टी यदि हम बात करें density की तो जो density in case of the solids that have the high density liquids have mild to high density और जो gases and they have the low density next point है आपका compressible अब molecules को देख करके ही आप बता सकते हो कि कौन से molecules compress कर सकते कौन से नहीं कर सकते हैं बता मुझे क्या यह solid के molecules compress कर सकते हैं comment box में आप लिखके बताना ठीक है क्या compress कर सकते हैं पहले बताओ compress का मतलब क्या हुआ यह दिया आप इसको compress कर रहा दवारे जिए आपका हाथ में sponge है sponge को आप compress करते हो न थोड़ा compress होता है तो एक sponge तो एक क्यासा शौलेड़ जो compress होगा पर क्या दूसरे solids है कि आपकी बुक compress हो सकती है क्या नहीं हो सकती हो copy compress हो सकती है नहीं हो सकती तो solids compress नहीं हो सकते हैं लेकिन हम यदि liquid की बात करें देखो यहाँ पर अब obvious क्यों नहीं compress हो सकते हैं इसका कारण आपने देखी लिया कि molecules में जगे ही नहीं है ना बिल्कुल बीच में जब space ही नहीं है तो compress कैसे होंगे बट in case of liquids क्या होगा यह बहुत हलका सा compress हो सकते हैं यह भी compress हो नहीं पाते हैं स्लाइटली compress हो सकते हैं लेकिन gases compress हो सकते हैं तो को liquid कैसे compress नहीं हो सकते हैं क्या आप ऐसा कर सकते हैं क्या आपके पास 200 ml का आपका जो आपका उसको छोटे कप में कर सकते हो, 100 ml में नहीं कर सकते हैं, इससे क्याश हो रहा है कि liquid compress नहीं हो सकते हैं, लेकिन आप 200 ml gas को जिस container में वो है, उससे छोटे container में transfer कर सकते हो, ये क्याश हो कर रहा है कि ये gases compress होती हैं, तो ये अंतर है आपका compressibility में in case of the solid, liquid and gases, तो आप क्या of solids, they are least compressible, जो आपके liquids हैं, they are slightly compressible, और जो gases, these are highly compressible, अब हम kinetic energy की बात करते हैं, kinetic energy क्या होती है, पढ़ा है आपने, kinetic energy, अभी आप physics में पढ़ोगे kinetic energy, kinetic energy is the energy in motion, जब कोई चीज motion करती है, और तो जो energy होती है, वो kinetic energy होती है, अब ये बताओ मुझे, क्या ये solid में molecules जो है, motion कर सकते हैं, क्या, क्या ये घूम रहे हैं, उपर नीचे जा सकते हैं, ये kinetic energy है, वो क्या है, लीस्ट होगी solid में, liquid में थोड़ा space है, तो it is more in liquid than in solid, and gases में random movement चलता है, वाल्स पे जो container है, उसकी वाल्स पेस के जो molecules हो तकराते रहते हैं, ठीक है, तो ये आपका हो गया, आपका about the kinetic energy, kinetic energy is least in case of the solids, it is more than solid in case of liquid, and the gases take half the maximum kinetic energy, अब है fluidity, इसको हम fluidity भी कहते हैं, fluidity क्या है, fluidity means कोई चीज का बहाव होना, मुझे बताओ क्या solid में fluidity हो सकते है, क्या solids flow कर सकते हैं, नहीं कर सकते, पर liquid में तो होती है, liquid can flow, आपका milk था glass में, और वो बाइचन साफ से हिल गया, और milk गिर गया, फ्लो करके वो गिरेगा फर्ष पर आएगा, लेकिन एक limit तक जाएगा, ऐसा नहीं कि पूरे घर में आपके फैल जाएगा, या पूरे रूम में दूर तक चल जाएगा, उसकी limit होगी, वहां तक वो जाएगा, बट जब हम gas की बात करते हैं तो gases पूरे में फैल सकते हैं, ठीक है, तो fluidity में भी क्या है, solids cannot flow, liquids flows from the higher to lower level, and एक और चीज भी है कि flows in all direction, अब जो liquid की बात करें, तो आपका इजी, suppose glass से दूद गिरा है, table से, तो वो किसी एक direction फैल जाएगा, ऐसा तो नहीं, चारो फैल जाएगा, लेकिन यदि आप gases की बात करते हैं, यदि आपने एक incense stick चलाई है, जो उसमें smoke है, वो तो चारो और ह एलिगन, तो जो gases है, that can flow in all the direction, तो हमने ये सारे इनके देख लिए, अभी इसमें एक point mention नहीं है, लेकिन आप कर सकते हैं, कि जो melting point और boiling point होते हैं, solids के high होते हैं, ठीक है, आप लिख सकते हैं, कि melting point and boiling point, ठीक है, वो solids में high होते हैं, इसमें क्या होते हैं, इसमें mid to high कर लो, भी solid से ज़्यादा होते हैं, लेकिन, gases से कम होते हैं, और gases के, gases have least, they have maximum and gases have least, melting point and boiling point, अब देखो यह होता कैसे हैं, जब हम solid की बात करेंगे, तो चुकिन molecules इतना पास हैं, तो इनको जब हम गरम करेंगे, तो melting point, boiling point क्या होता है, कि उससे state change होगी, right, तो उसके लिए क्या होगा, इनको movement करना होगा, जब तक molecules इस position में तर्फती solid रहेगा, इसको liquid में आने के लिए position चाहिए, उसके लिए बहुत energy चाहिए, तो वो energy इतनी लाने के लिए, कि वो अपने melting point या boiling point को gain कर पाए, वो ज़्यादा चाहिए, in case of solid, पर in case of liquid, solid से थोड़ा कम चाहिए, और gases में बहुत कम चाहिए, क्योंकि easily melt हो सकता है, easily boil हो सकता है, ठीक है, तो यह हो गया आपका, आज का complete session, कि क्या comparison है, क्या differences है, आपके तीनों states में, जो आपका solid, liquid and gases state हम देखते हैं, तो यह question भी बहुत important है, इसको अच्छे से learn कर लेना, समझ के learn करना, to the point इसमें questions पूछते हैं, कई बार, ऐसा नहीं पूछेंगे, कि केवल आप two differences लिख दो, या three differences लिख दो, ask generally, कि in basis पर difference करो, compressibility को लेकर, rigidity को लेकर, fluidity को लेकर, तो आपको यह पता होने पॉइंट्स और उस पर आपको differences लिखने होते हैं, तो इस वीडियो को अच्छे से देखना, समझ कर देखना, और उसको revise करना, note कर सकते हो, आप इसके notes बना सकते हो, and plus, पसंद आए वीडियो, तो comment box में लिख कर बताना, thank you for watching the video, और हमेशा जुड़े रहो, Achievers Academy के साथ, औ आपको इसी तरह regular videos मिलते जाएंगे,